यार अगर आपको एक सक्सेसफुल इंडियन रिव्यूअर बनना है तो शाहरुख खान से वीडियो को स्टार्ट करो, सलमान खान की बुराई करो और अक्षय कुमार की जमकर चाटो, एक परफेक्ट वीडियो बनकर तैयार हो जाएगा। फिर आपको सब्सक्राइबर्स भी मिलेंगे, व्यूज भी मिलेंगे और अच्छा खासा ना चाहते हुए अटेंशन भी मिल जाएगा। वाह भिक्षा शर्मा वाह। मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ हमारे इंडिया के one of the leading reviewers की, जिसका Filmi Indian चैनल है। देखो यार, आप इस वीडियो के बाद शायद ये वीडियो डिलीट हो सकती है, शायद कॉपीराइट स्ट्राइक भी मिल सकती है दीदी की तरफ से, जो कि ऑब्वियसली दीदी हर छोटे यूट्यूबर्स को करती है जब उसके बारे में कोई सच बोले तो। और दीदी इस तरह की गंद मचा के रखी है यूट्यूब में, जो आप लोगों को पता होगा, लेकिन आप ना चाहते हुए उसको इसलिए बर्दाश्त करते हैं क्योंकि वो एक लड़की है। अगर ये कोई लड़का होता तो आपको तो पता है कि उसकी हालत किस तरह की होती, हद तक पार हो जाती। जो एक अलग ट्रेंड शुरू हो रहा है और ये ट्रेंड कहीं ना कहीं सोसाइटी को एक अलग वे में लेके जाएगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल अक्षय कुमार की मूवी रिलीज हुई है, उसमें थंबनेल में तुम सलमान खान को यूज कर रहे हो, फिर सलमान खान को तुम वीडियो में क्रिटिसाइज भी कर रहे हो। ये तो सलमान खान है जो कि इंडिया का बिगेस्ट स्टार है और सलमान खान रिव्यूज नहीं देखता, और तेरे जैसे वड़ा पाव या तेरे जैसे भिक्षा, तेरे जैसे जो भी है, उससे सलमान खान को कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन क्या हो कि सलमान की जगह कोई एक यंग एक्टर होता और तुम किसी और एक्टर की वीडियो में किसी और एक्टर को क्रिटिसाइज करो, जबकि उस एक्टर का उस पर्टिकुलर मूवी से कुछ लेना देना नहीं है, वो नया लड़का है समझ लो फॉर एग्जांपल, वो बेचारा स्ट्रगलिंग कर रहा है, मेहनत कर रहा है और उसने कुछ फ्लॉप्स दिए, तो आप लोग उसको इतना क्रिटिसाइज करोगे कि आगे चल के वो सुशांत सिंह की तरह सुसाइड कर ले। तो क्या ये चाहते हो, क्या ये ट्रेंड को आप लोग आगे बढ़ाना चाहते हो? आप इतने बड़ा यूट्यूब चैनल खोल के रखिए और आपको देख के वो जितने यंग यूट्यूबर्स हैं, जो नए यूट्यूबर्स हैं, वो भी इस तरह की हरकत करेंगे। तो ऐसे अगर अननेसेसरी का हम किसी को क्रिटिसाइज करेंगे तो वो बंदा क्या करेगा? और सलमान खान को बोल रहे तुम सीखो, ये मूवी करो, वो मूवी करो। अरे तेरे बोलने से क्या वो तीस साल से मूवीज कर रहा है, वो तीस साल से Bollywood में काम कर रहा है और तू तीन चार साल में यूट्यूब में आके बड़े एक्टर्स को जिन्होंने अपनी लाइफ में इतने साल दिए, इतनी मेहनत की, उनको क्रिटिसाइज कर रहे हैं। यार अपने व्यूज के लिए, अपने सब्सक्राइबर्स के लिए मतलब इतने भी मत गिरो कि फैमिली तुम पे थूकने का भी दिल नहीं करे। इंसान थूक देता है, कहीं गंदी जगह पे थूकता है, तो तुम तो मतलब ऐसी गंदी जगह को उसके ऊपर थूकने का भी मन नहीं करे। तो ये सारी चीजें यार खत्म करो और चैनल चलाना तो अच्छी तरह चलाओ। और हाँ, एक चीज मैं और बोलना चाहूंगा कि आप अपने ऑडियंस को बताना कि तुमने सरपट्टा मूवी का रिव्यू डिलीट क्यों किया अपलोड करने के बाद, ये जरूर क्लियर कर देना। खैर अब हम लोग बात करेंगे BellBottom मूवी ट्रेलर की। ट्रेलर बहुत ही ऑसम लगा और ट्रेलर के स्टार्ट में एक बड़ा सा डिस्क्लेमर देखने को मिलता है। डिस्क्लेमर में उन लोगों ने साफ बताया कि मूवी की जो कहानी है वो इंस्पायर्ड है ट्रू इवेंट से। हमारे इंडिया में एक वक्त ऐसा था जहां पर बहुत सारी हाईजैकिंग होती थी प्लेन्स, और ये दौर सेवेंटीज से लेकर नाइन्टीज तक चला। तो इस मूवी की जो कहानी है वो चार हाईजैक पर मेरे हिसाब से बेस्ड है। अगर आप लोग गूगल पर सर्च करते हो तो nineteen seventy one, nineteen eighty one, nineteen eighty four और नाइनटीन नाइंटी थ्री। हालांकि नाइनटीन एटी वन और एटी फोर में जो हाईजैक हुए थे वो ऑलमोस्ट सिमिलर ही लगता है। नाइनटीन एटी वन में जो हुआ था वो चंडीगढ़ से श्रीनगर प्लेन जा रही थी और नाइनटीन एटी फोर में जो हुआ था वो न्यू दिल्ली से श्रीनगर जा रही थी। और इस मूवी में अगर आप लोग ट्रेलर को गौर से देखोगे तो जो प्लेन हाईजैक हुई है वो न्यू दिल्ली से श्रीनगर जा रही है। लेकिन शॉकिंग बात यह है कि नाइनटीन एटी वन और नाइनटीन एटी फोर में जो इंसिडेंट हुआ है उसमें उन लोग ने माइनर सा चेंज किया गूगल पर, और काफी हद तक मुझे लगता है कि वो सेम ही है। तो मूवी में तो एटी फोर बताया, लेकिन अगर रियलिटी में देखा है तो शायद कुछ लोगों को लगेगा कि यार ये प्लेन हाईजैक एटी वन में हुआ है और कुछ लोगों को लगेगा एटी फोर में हुआ है। मुझे ऐसा लगता है कि भाई इन लोगों ने ये गूगल पे जाके जितने भी इंडिया में जितनी भी हाईजैकिंग हुई है उन सबको मिला के, उन सबके पॉजिटिव पॉइंट्स को मिला के एक एंटरटेनिंग मूवी बना दी गई है। और इस तरह की मूवी में प्रॉब्लम ये होती है कि ऑडियंस को पता है कि एंड में होने क्या वाला है, लेकिन वो एंड ऑडियंस भूल जाए। और इतना इंटरेस्टिंग वे में डायरेक्टर मूवी को बनाए कि ऑडियंस बस उस प्रेजेंट सिचुएशन को जिए, उस प्रेजेंट सिचुएशन में इतना बंद के रह जाए कि वो क्लाइमैक्स भूल जाए, बस वो इंजॉय करते रहे। और ये चीज काफी ज्यादा चैलेंजिंग हो जाती है इस तरह की मूवी में। लेकिन अक्षय कुमार को अगर किसी मूवी में ले लो तो समझ लो आप आधी जंग तो ऐसे ही जीत लियो। और अक्षय कुमार इस तरीके के एक्शन मूवी में ही बहुत मजा आते हैं। हालांकि आप ट्रेलर देखे कहीं ना कहीं एयरलिफ्ट और बेबी जैसी वाइब्स आती है, और ये उन लीडिंग एक्टर्स में से एक है जिनको आप कॉमेडी दे दो, एक्शन दे दो या इमोशन दे दो, साला हर चीज में वो एकदम परफेक्टली अपने आप को बैलेंस कर लेते हैं। मूवी का पीछे बहुत ही कड़क है, लोकेशंस बहुत अच्छे हैं और ट्रेलर में लोग ने ऑलमोस्ट पूरी मूवी को बता दिया कि भाई फाइनली वो जो हाईजैकर्स है वो दुबई में जाके लैंड होंगे। और एक्चुअली गूगल पे भी आप लोग सर्च करोगे तो दुबई में ही वो लोग लैंड किए थे और ये हाईजैक हुआ था सिख कम्युनिटी द्वारा। तो उन लोग ने इस मूवी में सिख कम्युनिटी द्वारा कुछ भी चीजें नहीं बताई, क्योंकि अगर ऐसा बताएंगे तो इंडिया में काफी ये मूवी कंट्रोवर्शियल हो जाएगी, जो कि अक्षय कुमार और उनकी टीम और कोई भी ऐसा नहीं चाहेगा कि भाई किसी भी कम्युनिटी को या किसी भी कम्युनिटी का नाम लिया जाए। और गूगल पे ऐसा लिखा है, मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं बोल रहा, तो मुझे ऐसा लगता है कि मूवी में काफी अच्छा चीजें हमें फिक्शनल देखने को मिलेगी, बस जो ट्रू इंसिडेंट्स हुए इंडिया में उसको नजर में रख के कहानी लिखी, जो कि बहुत अच्छी बात है। मूवी में अगर एक्ट्रेस की बात करो तो वानी कपूर यहाँ पर जिस पर्टिकुलर रोल को निभा रही है वो मान लो कि बेबी में जो लीड एक्ट्रेस थी बस उतना ही रोल होगा, ज्यादा कुछ खास होगा नहीं। और अक्षय कुमार किसी मूवी में है तो वहां पर एक्ट्रेस की क्या जरूरत है। फिर उसके बाद मूवी में हमें आदिल हुसैन देखने को मिलते हैं, जो कि गजब के अंडररेटेड एक्ट्रेस में से एक है, जिनको मौका मिलता है लेकिन उतना मौका नहीं मिलता जितना उनको मिलना चाहिए। तो और हाँ, लारा दत्ता, जिनको देखकर मैं पूरी तरह शॉक हो गया, मैं पहली नजर में समझ ही नहीं पाया कि ये लारा दत्ता, बाद में मुझे पता चला कि भाई ये तो लारा दत्ता है और क्या गजब का उसको मेकअप किया। मगर मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि जब उसको इतना हद तक चेंज करना ही था तो किसी और एक्ट्रेस को ले लेते, लारा दत्ता की क्या जरूरत थी। ये मुझे क्वेश्चन मेरे माइंड में आ रहा है। चलो ठीक है <laughs> चलता है। फाइनली मैं इस मूवी के लिए इतना ही बोलूंगा कि अगर ये मूवी का एग्जीक्यूशन एंगेजिंग है तो ही ये मूवी चल पाएगी। अक्षय कुमार को देखकर फर्स्ट डे का कलेक्शन बहुत अच्छा खासा हो जाएगा, लेकिन सेकंड डे ये मूवी तभी चलेगी जब ऑडियंस को ये मूवी पसंद आएगी। अब देखते हैं कि क्या वाकई में कोविड के इस दौर में ये मूवी थिएटर्स ओनर्स के लिए एक नई खुशियां लाती है या नहीं। और मैं होप करता हूँ कि डेफिनेटली लाए। मैं अक्षय कुमार की मूवी है इसलिए नहीं बोल रहा हूँ, मैं उन थिएटर्स के लोगों के लिए बात कर रहा हूँ जो वहाँ पर बेचारे जॉब करते हैं और जब से मूवीज थिएटर में रिलीज नहीं हो रही तब से उनकी बहुत बुरी हालत है यार। और महाराष्ट्र में तो अभी तक थिएटर नहीं खुले और गेटी गैलेक्सी में जाए मतलब तो महीने हो गए। लास्ट मैंने मूवी देखी थी कौन सी यार, गॉडजिला वर्सेस कॉन्ग देखा था वहाँ पर, तो उसके बाद तो मैंने कोई मूवी देखा नहीं। तो मैं होप कर रहा हूँ कि जल्द से जल्द सारी सिचुएशन सही हो जाए। और हाँ, एक चीज़ जो मैं बोलना भूल गया भाई, कि अगर आप लोग ट्रेलर को गौर से देखोगे तो उसमें जो वी एफ एक्स बताया उसकी क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा खराब है। और ये एक ऐसा डिपार्टमेंट है जहाँ पर Bollywood बहुत ही लैक करता है। लेकिन Bollywood की यहाँ पर एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि वो एक्टर को एक सौ पैंतीस करोड़, एक सौ बीस करोड़ या सौ करोड़ देने को तैयार है, लेकिन तुम वही पैसा, थोड़ा और पैसा मिला कि वी एफ एक्स में क्यों नहीं खर्च कर रहे हो। वी एफ एक्स का मामला बहुत ही खराब है। और भुज मूवी में भी आपने यही देखा है जो भी रिलीज होने वाली है उसके भी वी एफ एक्स में वो बात नहीं है। और सेम चीज आपको यहाँ पर भी फील हो रही है। और सेम चीज टाइगर जिंदा है मूवी आपने देखी थी, उसमें भी जो वी एफ एक्स था वो बहुत ही पैथेटिक था। तो कहीं ना कहीं वी एफ एक्स डिपार्टमेंट को सुधारना चाहिए। अगर आप लोग बड़े एक्टर को ले रहे हो तो थोड़ा और खर्चा करके अगर वी एफ एक्स भी अच्छा करोगे तो ऑडियंस का जो एक्सपीरियंस है वो और भी अच्छी तरह से बढ़ जाएगा। तो यार बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये TrailerReaction वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो। और हाँ, भिक्षा शर्मा के बारे में आपको कुछ भी बोलना है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और भिक्षा शर्मा को इस वीडियो को डिलीट करना तो भाई कर सकती है, लेकिन जो तू गू फैला के रखी उस गू को तू खत्म कर दे, वरना ऐसे और वीडियोस बनते रहेंगे। तो यार बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.